नमस्कार, कार्यक्रम खास मुलाकात में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और खास मुलाकात में आज हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के एक ऐसे युवा नेता हैं जिनके व्यक्तित्व की अगर मैं बात करूं तो वो 2003 की उस कोर टीम के मेंबर्स रहे हैं जिन्होंने जावली यानी जो शिवाजी की एक आक्रामक व्यूह नीति, युद्ध नीति मानी जाती थी, उसके वो मेंबर थे। और ये कहा जा सकता है कि इस नाते उन्होंने 2003 में जिस भाजपा की टीम ने जीत की नींव रखी मध्य प्रदेश में, जो अभी तक बदस्तूर जारी है, उसके वो एक बहुत महत्वपूर्ण सदस्य हैं। उनके प्रशंसक और उनके आलोचक दोनों ये मानते हैं कि वो चुनाव लड़ने की टीम के तो एक बहुत ही अच्छे प्लानर और बहुत ही अच्छे एक फाइन मेंबर हैं ही, इसके साथ किसी भी इवेंट के आयोजन को किस तरह से भव्य और किस तरह से आकर्षक बनाया जा सकता है, यहाँ मैं बात कर रहा हूँ चुनाव से जुड़े हुए या राजनीतिक आयोजनों की, इसकी भी महारत उनके पास है और इसको लेकर उनकी प्रशंसा भी होती है और उनके आलोचक अपने माथे पर बल भी डालते हैं कि ये किस तरह से किसी भी इवेंट को इस तरह से आगे ले जाते हैं। अगर मैं बात करूं 2018 की, तो उनकी काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका इस मायने में देखी जा रही है कि चुनाव लड़वाने की जो एक कमेटी होती है जो तय करती है क्या मुद्दे होंगे, विपक्ष को कहाँ पकड़ना है, कैसे घेरना है, और इसमें कई बार नैतिक और कई बार नैतिक नहीं, ऐसे युद्ध नीति के तरीके भी अपनाने पड़ते हैं। तो मैं ज़्यादा सस्पेंस नहीं रखूँगा, मुलाकात करिए भारतीय जनता पार्टी के युवा नेता और प्रदेश उपाध्यक्ष का दायित्व संभालने वाले विजेश लुनावत जी से।
नमस्कार शरद जी।
विजेश जी, एक बड़ी जिम्मेदारी इस मायने में है कि 2018 का जो चुनाव है वो चुनाव एक तो एंटी इनकम्बेंसी का चुनाव है और ये माना जा रहा है गुजरात के नतीजों के बाद कि बीजेपी को इससे बहुत ताकत से निपटना पड़ेगा। फिर आपके गुरु और अब तक मध्य प्रदेश में चुनाव के एक अद्भुत महारथी अनिल माधव दवे जी अब नहीं हैं संसार में, और बहुत ताकत से आप उन आपकी पूरी टीम उनके साथ जुड़कर चुनाव को एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बीजेपी के पक्ष में ले आती थी। अब इस बार माना जा रहा है कि कमान जो टीम संभालेगी आप उसके एक बहुत अहम सूत्रधार होंगे। किस तरह देखते हैं आप 2018 की इस चुनौती को और किस तरह एंटी इनकम्बेंसी की इस कुल्हाड़ी से आप बचने की कोशिश करेंगे?
शरद जी, बहुत अंतर है 2003 और 2018 में। निश्चित है अनिल जी नहीं है। अनिल जी के मार्गदर्शन में, अनिल जी की प्लानिंग में, अनिल जी के विज़न के साथ हम लोगों ने 2003 का विधानसभा, 2003 का लोकसभा, 2004 का, 2008 के विधानसभा, फिर 2009 का लोकसभा और फिर 13 का विधानसभा और लोकसभा लड़ा हमने। और निश्चित है, लेकिन अंतर परिवर्तन अनिल जी और अनिल जी के साथ साथ समाज में भी अंतर आ गया है।
2003 के मध्य प्रदेश और 2018 के मध्य प्रदेश में ज़मीन आसमान का अंतर है। 2003 हम विपक्ष में थे, हमने तबीयत के साथ 10 साल के दिग्विजय सिंह के राज को, और आज भी मैं गर्व के साथ कहता हूं, अभिमान के साथ कहता हूं कि आज भी हम जब खड़े होते हैं और मिस्टर बंटाधार कहते हैं तो हमें दिग्विजय सिंह जी का नाम लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। मध्य प्रदेश की जनता आज भी उस नाम से उनको याद करती है। लेकिन इन पंद्रह सालों में सोसाइटी में भी बदलाव आया है, लोगों में भी बदलाव आया है, और जो बच्चे स्कूलों में थे वो अब वोटर बन गए हैं, यानी कि दो जनरेशन बदल चुकी हैं और यही सबसे बड़ी हमारी चुनौती है। दो जनरेशन बदलना अपने आप में, उनको कोई मतलब नहीं है कि दिग्विजय सिंह के काल में सड़क में गड्ढे थे या बिजली के लट्टू केवल दिखते थे, जलते नहीं थे, उनको उससे कोई मतलब नहीं है। लोग प्यासे थे, उससे कोई मतलब नहीं है। उन्हें आज के मध्य प्रदेश से मतलब है, आज के समय से मतलब है।
विजय जी, आपने बहुत इंपॉर्टेंट बात कही और मुझे ये जानकर बहुत अच्छा लगा कि सच्चाई की ज़मीन पर आप चलकर चुनौतियों को देख रहे हैं। यानी हम कह सकते हैं कि इस बार आपकी उपलब्धियां ही आपके लिए चुनौती हैं। आप कैसे इस चुनाव में उनको प्रस्तुत करेंगे, क्योंकि अगर व्यक्ति पीछे जाता है, एक पीढ़ी बदल गई है, वो पीढ़ी बिल्कुल चेंज हो गई है। और अब कहा जा रहा है कि जैसा नरेंद्र मोदी जी कहते हैं प्रधानमंत्री, कि एक आकांक्षी भारत का उदय हो रहा है, और ये आकांक्षी भारत चाहता है कि मध्य प्रदेश इंडस्ट्री में आगे बढ़े, आईटी में आगे बढ़े, हेल्थ बेहतर हो, स्कूल एजुकेशन बेहतर हो, और ये ऐसे एरियाज़ हैं जो आपको कहीं ना कहीं थोड़ी चिंता में तो ज़रूर डालेंगे। आप महसूस करेंगे कि यहाँ इस तरह से उपलब्धियाँ चमकदार नहीं हैं जैसी होनी थी।
नहीं, निश्चित है शरद जी, लेकिन इन पंद्रह सालों में हमारे पास कहने के लिए, दिखाने के लिए और लोगों के समझने के लिए बहुत सारे काम हैं, उसकी कोई कमी नहीं है। और साथ ही साथ इन चार सालों के केंद्र के काम, नरेंद्र मोदी जी के काम, दुनिया बहुत याद कर रही है, भारत की जनता बहुत याद कर रही है और भारत की जनता चाहती है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने। हमारी असली लड़ाई भारतीय जनता पार्टी की भारतीय जनता पार्टी से ही है। कांग्रेस को मैं कहीं भी नहीं मानता हूं कि कांग्रेस कहीं इस दौड़ में है, लेकिन जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, 2003 के चुनाव में हम केवल प्रिंट मीडिया का इस्तेमाल कर सकते थे, हम नुक्कड़ नाटक कर सकते थे, हम वॉल पेंटिंग कर सकते थे। एसएमएस शुरू हुए थे। 2000 की आठ की दुनिया में टेक्नोलॉजी बदली, ईमेल के माध्यम से भी हम लोगों तक पहुंचे, हम एसएमएस के माध्यम से भी पहुंचे, हमने ऑडियो कॉल भी किए, हमने वीडियो कॉल भी किए, वीडियो रिकॉर्डिंग करके छोटी-छोटी फिल्में भी बनाने की कोशिश की और 2013 की तो चुनाव की पूरी की पूरी दृष्टि बदल चुकी थी, अलग माहौल था। ये व्हाट्सएप, ये सोशल मीडिया की दुनिया आ चुकी थी, Twitter का ज़माना धीरे-धीरे आ रहा था, व्हाट्सएप के माध्यम तक लोगों तक पहुंचना, अपनी बात कहना। मुझे याद है 2008 में हम लोगों ने होर्डिंग्स लगाए थे कमलनाथ जी के होर्डिंग्स लगाए थे। कमलनाथ जी ने कहा था कि गरीब को दो टाइम नहीं खाना चाहिए, अगर उसके पास नहीं है तो एक टाइम खाना खाना चाहिए, और वो होर्डिंग पूरे प्रदेश में लगे थे। हमने बंटाधार के होर्डिंग लगाए थे, पूरे प्रदेश में लगाए थे। लेकिन अब इन चीज़ों से बदलाव आ चुका है, दुनिया सोशल मीडिया पे पहुंच चुकी है और 2014 में भारतीय जनता पार्टी ने उसका बहुत भरपूर उपयोग किया था मोदी जी के लिए। लेकिन इस बार की चुनौती और अलग है, मैं आपको बता रहा हूं। 18 जनता इस सोशल मीडिया से भी अब ऊबने लगी है, व्हाट्सएप के चीज़ों से ऊबने लगी है, Twitter की दुनिया बहुत बड़ी है, बहुत सारी है। अब सिर्फ और सिर्फ जो अपने कैडर को चार्ज कर लेगा, जो बूथ तक पहुंच जाएगा, और सबसे पहले हिंदुस्तान में अगर किसी ने दिया था तो मध्य प्रदेश ने कंसेप्ट दिया था, 2003 की जावली की टीम ने दिया था, प्रत्येक मतदान पर पन्ना प्रमुख होना चाहिए, हर मतदान पे 10 भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता होना चाहिए। और आज भी कुशाभाऊ ठाकरे की जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी उसमें हम बहुत आगे है। लगभग सड़सठ हज़ार बूथों पे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता सक्रिय हैं और मध्य प्रदेश और प्रदेश केंद्र की सरकार की योजनाओं को नीचे तक ले जाने का काम कर रहे हैं।
विजय जी, आपकी बात से मैं ये समझ पा रहा हूँ कि आप कह रहे हैं कि चुनाव अब फिर एक कोर इशू पर फिर आ गया। सारे प्रचार के माध्यम महत्वपूर्ण हैं, रहेंगे भी, लेकिन अब उनके अतिरेक से या उनकी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल से लोग परेशान भी हुए हैं। उनको लगता है हर जगह टेलीविज़न पर चेहरे, वही परिचित चेहरे, पक्ष के, विपक्ष के, वही आप देखें तो वीडियो, वही म्यूज़िक। अब आप मान रहे हैं कि जिस पार्टी की ताकत चुनाव में बूथ तक और काडर पर बहुत मजबूत होगी, क्या आप दिल पर हाथ रखकर कह सकते हैं कि बीजेपी में ये चीज़ बची हुई है? आपका मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, आप जैसे युवा नेता हैं जो इमर्ज होकर सामने आए हैं, जो अपने भीतर की चीज़ों को छिपाकर पार्टी के लिए काम करना पसंद करते हैं, लेकिन माफ़ कीजिएगा, पार्टी में एक बड़ा काडर है जो नाराज़ है, असंतोष है, और शायद यही वजह है कि आप और कई वरिष्ठ नेता ये कहते हैं बीजेपी की लड़ाई सिर्फ बीजेपी से है।
नहीं, निश्चित बात है, परिवार बढ़ता है तो असंतोष बढ़ता है और निश्चित हम गर्व से कहते हैं कि हम सवा करोड़ से ज़्यादा के भारतीय जनता पार्टी के सदस्य मध्य प्रदेश में हैं। विचार को मैं मानने वालों की बात नहीं कर रहा हूं। और निश्चित है परिवार बड़ा है, अपेक्षाएं बढ़ती हैं, सरकार की कोशिश भी होती है, संगठन की कोशिश भी होती है, और कहीं ना कहीं जब सरकार होती है तो संगठन कहीं ना कहीं पर्दे में चला जाता है। और उसी को ठीक करने के लिए आने वाले समय के लिए भारतीय जनता पार्टी ने एक महती कार्य योजना बनाई है।
कुल सड़सठ हजार से ज़्यादा मतदान केंद्र मध्य प्रदेश में है। 11 फरवरी से लेकर 18 फरवरी तक प्रत्येक बूथ पर एक कार्यकर्ता सात दिनों के लिए जाएगा। वो कार्यकर्ता होगा शिवराज सिंह चौहान, वो कार्यकर्ता होगा कैलाश विजयवर्गीय, वो कार्यकर्ता होगा नरेंद्र सिंह तोमर, वो कार्यकर्ता होगा विजेश लुनावत और वो कार्यकर्ता होगा मेरा वार्ड का संयोजक। यानी ये कार्यकर्ता सभी सात दिन तक उस मतदान केंद्र के प्रभारी होंगे, उसके पालक होंगे। इसको अल्पकालीन विस्तारक योजना का नाम हमने दिया है। पहला चरण हमने ग्राम केंद्र और नगर केंद्र का मई 2017 में किया था और 11 फरवरी से 18 फरवरी तक इसको मध्य प्रदेश में कर रहे हैं। यानी हर बूथ तक अपने उस कैडर को वापस रिवाइव करने के लिए, वहां तक पहुंचने के लिए, युवाओं को जोड़ने के लिए सबको जिम्मेदारी दी गई है। दस दस सदस्य अपने प्रत्येक बूथ पे जोड़िए, युवाओं को जोड़िए, सोशल मीडिया की टीम बनाइए, IT की टीम बनाइए, महिलाओं को जोड़िए, एनजीओ को जोड़िए। हमें अपने कार्यक्षेत्र का विस्तार भी करना है और लोगों तक पहुंचना भी।
ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। किस तरह देखते हैं आप रीसेंट पास्ट की अगर मैं बात करूं तो दो बाय इलेक्शंस जो बड़े इंपॉर्टेंट थे, जिसमें एक आप बहुत नैरो मार्जिन से हारे, अटेर की मैं बात कर रहा हूं, और फिर चित्रकूट आप हारे जहां प्रत्याशी चयन को लेकर भी एक डिबेट हुई कि ये प्रत्याशी आपका जो था इसको लेकर मुख्यमंत्री की सोच कुछ और थी, बाकी सीनियर लीडर्स की सोच अलग थी। नगरीय निकायों के चुनाव के नतीजों की मैं बात करूं, मैं ये नहीं कहूंगा आप लूजर एंड पर खड़े थे, लेकिन आपको मिला नहीं कुछ और कांग्रेस आपके बराबर आकर खड़ी हो गई और उसने कड़ी टक्कर दी। इसको आप किस तरह देखते हैं? क्या ये 2018 के लिए ऐसे संकेत हैं जो बता रहे हैं कि अपने घर को दुरुस्त करिए, मजबूत करिए?
निश्चित है, गलतियों से सीखना ही चाहिए। और मैंने आपसे पहले भी कहा था, भारतीय जनता पार्टी को भारतीय जनता पार्टी ही हरा सकती है और ये पूरी तरीके से प्रूव किया है नगरीय निकाय चुनावों में। कांग्रेस में आज भी कह रहा हूं, कहीं नहीं थी वहां पर, हम धार हारे हैं केवल एक सौ पैंसठ वोटों से, और हमारा बागी बहुत मजबूत कार्यकर्ता था, वो 8000 वोट लेके गया वहां पर। यानी कहीं ना कहीं दिक्कत अंदर की भी है।
विजय जी, बागी बा, बागी क्यों बन रहे हैं लोग? क्या उनकी सुनी नहीं जा रही? जैसा आपने कहा कि संगठन जब सरकार लंबे समय तक होती है तो संगठन शायद पीछे जाता है, क्या लोगों की सुनी नहीं जा रही, जबकि आपके यहाँ सुनने की बड़ी बड़ी समृद्ध परंपरा है?
नहीं, निश्चित बात है, कहीं ना कहीं हम संगठन के माध्यम से उन तक पहुंच नहीं पाए, उनको समझा नहीं पाए, आने वाले समय का भान हम लोग नहीं कर पाए, इसके कारण ये दिक्कत गई है हमको। और निश्चित है इसको सुधारने के लिए, इसी को सुधारने के लिए पूरी तरीके से पार्टी को चार्ज करने के लिए इस पर मंथन भी होता है।
काम भी किया जाता है और आने वाले चुनावों में आपको इसका अंतर नज़र आएगा। मुंगावली और कोलारस में ये अंतर नज़र, हमारी सीटें नहीं हैं, ये परंपरागत कांग्रेस की सीटें हैं। चित्रकूट और अटेर भी कांग्रेस की सीटें थी, नेता प्रतिपक्ष वहाँ से विधायक थे, निश्चित सहानुभूति की लहर मिलती है। उसके बावजूद भाजपा ने बहुत अच्छी टक्कर दी, हम 900 वोटों से हारे वहाँ पर। और चित्रकूट भी परंपरागत कांग्रेस की सीट है। ऐसे मुंगावली और कोलारस है, उनके कद्दावर नेता का निधन हुआ, उसके कारण ये चीज़ें मिलती हैं। और निश्चित ही इन उपचुनावों में मुंगावली और कोलारस का इतिहास बदलेगा। और इन उपचुनावों में नहीं, शरद जी मैं ये कह रहा हूं, आने वाले 2018 के चुनावों में कांग्रेस मुक्त का अगर सपना कहीं पूरा होगा तो वो मध्य प्रदेश में होगा। न राजा बचेंगे न महाराजा बचेंगे साहब, और नाथ भी अनाथ हो जाएंगे।
इसके पीछे आप वजह क्या देखते हैं? अगर मैं आपके इस दावे को सच मानूं कि आप कह रहे हैं चौथी बार मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनेगी, बड़े-बड़े दिग्गज कांग्रेस के राजनेता परिदृश्य से हट जाएंगे, तो वजह आप क्या देखते हैं? क्योंकि वजह में तो मुझे बहुत सॉलिड चीज़ें, अभी मैं नज़र डालने की कोशिश करूं तो मुझे लगता है मैं ठिठकता हूं थोड़ा।
तीन बजे सबसे पहले मैं बात करूंगा केंद्र की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हिंदुस्तान के लिए वो ऐतिहासिक दिन था 2014 का, जब वो प्रधानमंत्री बने थे। आप गांवों में जाइए, प्रधानमंत्री आवास योजना, आप शहरों में देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना, क्या रिस्पॉन्स है। आज तक 70 सालों में किसी ने ये नहीं सोचा था कि हर सिर पर छत होनी चाहिए। पहली बार कोई प्रधानमंत्री ऐसा बना है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, शरद जी चीज़ें फैलती हैं, चीज़ें उसका रिस्पॉन्स भी देती हैं, लेकिन जब रिजल्ट आते हैं उसमें थोड़ा समय लगता है।
विजय जी, लेकिन एक सवाल ये खड़ा होता है कि आप कब तक प्रधानमंत्री और मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की इमेज पर ही डिपेंड करेंगे?
नहीं, नहीं, मैं इसलिए मेरी आपने बात पूरी नहीं होने दी।
कब तक आप उनकी ताकत पर जी
जी, जी। एक चीज हुई प्रधानमंत्री जी की योजना है, है ना, जीएसटी जबरदस्त रिस्पॉन्स देगा, मुख्यमंत्री जी की योजना है, बार यस आने वाला।
जीएसटी फेवर में देगा।
देखिए कोई भी चीज होती है, आप नए मकान में जाते हैं, कहीं ना कहीं टीथिंग प्रॉब्लम आती है, कहीं नल का लीकेज होता है, कहीं पे कोई परेशानी होती है, कोई बिजली का स्विच काम नहीं करता है, लेकिन हम भी यूज टू हो जाते हैं। सत्तर सालों से आदत सी बन चुकी थी और ये क्रांतिकारी कोई भी परिवर्तन होगा रातों रात, चाहे वो नोटबंदी हो, आज नोटबंदी का रिस्पॉन्स अपने को मिल रहा है, दिख रहा है, चीज़ें बढ़ रही हैं, देश की इकोनॉमी भी बढ़ रही है। शेयर मार्केट में आज देख रहा था कि पिछले आठ दिन के अंदर हजार पॉइंट, जो हजार पॉइंट आने में सौ सौ दिन लगते थे, छत्तीस हजार क्रॉस कर रहा है। यानी कहीं ना कहीं मार्केट का, इंडस्ट्री का, लोगों का विश्वास बना हुआ है, बना हुआ है। मैं मीडिया की बात नहीं कर रहा, बना हुआ है और वो रिस्पॉन्स है ही चीज़ें। उसके बाद आते हैं मुख्यमंत्री जी की योजनाएं, जबरदस्त रिस्पॉन्स। लोग भले ही बोलें कि ये घोषणा करते हैं, ये चीज़ें पूरी नहीं होती हैं, भावांतर आने वाले समय में किसानों के लिए क्रांति पैदा कर देगा। जो पहली बार कहा था उसकी फसल का उचित दाम, उसकी मेहनत का उचित दाम, तो किसान को वाकई उसकी खेती फायदे का धंधा होती जा रही है।
जी जी।
समय
तो आप ये मानते हैं कि मध्य प्रदेश में शिवराज जी और केंद्र में प्रधानमंत्री की छवि एक गेम चेंजर इस 2018 के मध्य प्रदेश के चुनाव में एक बड़ा रोल प्ले करेंगे।
निश्चित बात है, ये दोनों ही शिवराज जी और नरेंद्र मोदी दोनों की सरकारों के दिए काम। और तीसरी चीज़ जिसमें मैं आना चाह रहा था, दो हज़ार दो सौ सात सीटें ऐसी हैं मध्य प्रदेश में। हम कोई नारा देते हैं कि अब की बार 200 पार, तो बैठे बैठे नारा नहीं देते हैं। वो एक शगुफा नहीं है, एक नारा नहीं है सिर्फ। 207 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कभी ना कभी जीत चुकी है। अगर हम कभी जीत चुके हैं तो 2018 में क्यों नहीं? हम 2018 में भी वो सीटें जीत सकते हैं।
इन करीब करीब सौ उम्मीदवारों को बदलना होगा आपको, ऐसा ऐसा परसेप्शन है।
निश्चित है आने वाले समय में जो जीतेगा उसको मिलेगा, जो काम करेगा वो रहेगा। और ये पार्टी तो अपनी जगह पे है, जनता भी यही कहती है, जो बीच में रहेगा, जो जनता का काम करेगा वही सरवाइव करेगा, उसी को रिजल्ट मिलेगा। जनता नाराज हो सकती है, कई बार होती भी है, उसका रिजल्ट देती है और हम लोगों के लिए वो अलार्मिंग भी होता है। और उसी दो दो सौ सात सीटों के लिए आप बात कर रहे थे एंटी इनकम्बेंसी। एंटी इनकम्बेंसी कोई शब्द नहीं होता। अगर कोई सात बार जीत रहा है जयंत मलैया जैसा, कोई गोपाल भार्गव जी जैसा आदमी जीत रहा है लगातार चुनावों में, कोई कैलाश विजयवर्गीय रमेश मेंदोला जीतते हैं, कोई विश्वास सारंग तीन बार जीतते हैं, कुछ तो कारण होता है, कुछ तो कारण होता है। और उसका कारण होता है लोगों के बीच में बने रहना, लोगों के काम करना, लोगों के दुख सुख में शामिल होना।
आपकी इस बात से बेहिचक सहमत हुआ जा सकता है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि जी जिसकी डेप्थ है, जिसकी पहुंच है, जिसकी पकड़ है, वो अगेंस्ट ऑल ओड्स जीतता चला आता है, उसको कोई तकलीफ नहीं होती।
जीतता ही आता है।
आ, एक अलग तरह का सवाल आपके सामने मैं रख रहा हूँ, अलग तरह का इसलिए कि जिन लोगों को आप विनेबिलिटी के पैमाने पर, जीत के पैमाने पर आप अपनी पार्टी में कांग्रेस से लेकर आए, कहा ही जा रहा है कि उनका बहुत दम घुट रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि बीजेपी बड़ी निर्मम पार्टी है, वो ले तो आती है लेकिन लाने के बाद ये बराबर बताती रहती है कि तुम आउटसाइडर हो, तुम बाहरी हो, तुम हमारी रीति नीति में घुले मिले नहीं हो। ऐसे छटपटाते हुए नेताओं को या तो मुक्त कर दीजिए या फिर आपको लगता है कि इस, इस बार फिर आप लेके आएंगे कुछ।
मुझे लगता है कि शरद जी कुछ परसेप्शन मीडिया भी बनाता है।
जी।
डॉक्टर भागीरथ प्रसाद भी कांग्रेस से हैं, संजय पाठक जी भी कांग्रेस से आए थे।
जी।
हमारा एक बहुत एक बहुत महत्वपूर्ण विभाग संजय पाठक जी के पास है।
राकेश चतुर्वेदी जी भी, जी।
राव उदय प्रताप सिंह जी भी वहीं से आए थे। भुजबल अहिरवार बसपा से आए थे। ऐसा नहीं है, जो आए हैं, जो काम कर रहे हैं वो टिके हैं और जो रच बस गए हैं। प्रदीप पटेल हमारे रीवा के बहुत बड़े नेता हैं, वो भी बसपा से आए थे, आज वो यहीं पर हैं। यानी मैं ये कहना चाह, मुकेश चौधरी जी को टिकट दिया गया था राकेश चौधरी जी के भाई को। मुकेश चौधरी जीते, मुकेश चौधरी फिर जीतेंगे भारतीय जनता पार्टी के टिकट।
लेकिन राकेश जी इंतजार कर रहे हैं, ना राज्यसभा ना लोकसभा।
नहीं, निश्चित है राकेश जी के लिए भी काम है, आने वाले सभी के लिए काम है। और ये तो भारतीय जनता पार्टी का सिद्धांत है, हर व्यक्ति को काम और हर काम के लिए व्यक्ति।
विजय जी, मैं कंक्लूडिंग क्वेश्चंस की तरफ आ रहा हूँ। एक परसेप्शन ये उभर रहा है कि मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को जैसा सपोर्ट चाहिए वो सपोर्ट नजर नहीं आ रहा। वो कई बार अकेले पड़ रहे हैं। जिस तरह का टीम से एक सपोर्ट चाहिए, जिस तरह से पीछे से लोग उनको ताकत दें कि साहब आप चलें, आप कैंपेन संभालें, अब वो ऐसा लगता है कि जैसे कैंपेन के एक नायक के तौर पर तो वो सामने आते हैं, लेकिन ना वैसा सपोर्ट कई बार सरकार से उनको मिलता है और ना संगठन से मिलता है। आप, आप इस पर क्या कहें?
देखिए, सरकार की बात तो सरकार के मुखिया हैं वो, तो निश्चित है कि मुखिया लगा है तो सरकार लगी रहती है, और संगठन तो पूरी ताकत के साथ। पार्टी के अंदर बैठ के क्या हो रहा है ये तो बताया नहीं जा सकता है, लेकिन ये एकमात्र मुख्यमंत्री होंगे, मैं बड़े गर्व के साथ कह सकता हूं इसको, जो लगातार भारतीय जनता पार्टी कार्यालय आते हैं, भारतीय जनता पार्टी की हर बैठक में शामिल होते हैं, सब काम छोड़ के वो पदाधिकारी बैठक में भी बैठते हैं, दो दिन प्रदेश कार्य समिति में भी बैठते हैं। अनुसूचित जाति मोर्चे की बैठक हो गुना में या अनुसूचित जनजाति की मोर्चे की बैठक हो डिंडोरी में, वो वहाँ होते हैं। महिला मोर्चा की बैठक बालाघाट में हो या युवा मोर्चा की बैठक उज्जैन में हो, माननीय मुख्यमंत्री जी वहाँ होते हैं। पूरी चर्चाएं होती हैं, पार्टी का संगठन पूरी ताकत के साथ उनके कदम ताल करता है, कहीं कुछ नहीं होता। निश्चित है थोड़ी एक आध दो हार से इस ओपिनियन पे नहीं पहुंचा जा सकता, इस निष्कर्ष पे नहीं पहुंचा जा सकता है कि संगठन, वो मानते हैं मेरे लिए संगठन सर्वोपरि है, सरकार बाद में है, ये शिवराज जी ही मानते हैं।
तो आप मानते हैं ऐसा नहीं है कुछ? जी, आखिरी सवाल की तरफ मैं आ रहा हूँ। मध्य प्रदेश में एक पीढ़ी है युवा नेताओं की जो अब एक मेच्योरिटी की तरफ आ गई है, जिसमें आप भी शामिल हैं और बड़ी संख्या में ऐसे नेता हैं। आलोक संजर जी को मिल गया मौका, आलोक शर्मा साहब को मिल गया, विश्वास सारंग जी को मिल गया, लेकिन उन्हीं के साथ पीढ़ी में विजेश जी हैं और कई नाम हैं।
आखिर ये राइट टाइम है कि अब विजेश लुनावत जैसे कार्यकर्ताओं को भी सामने लाइए, उनको भी मौका दीजिए, उनके मन में भी काम करने का एक अरमान है, उन्होंने संगठन में अपने को प्रूव किया है, उन्होंने जिस मोर्चे पे उनको अब तक इस्तेमाल किया गया है, उनके उनके लिए कुछ साफ परिदृश्य अभी नहीं दिखता है। और ये बड़ा सवाल है जो आपकी पीढ़ी के कार्यकर्ता हैं वो इसको लेकर बहुत आहत भी हैं और उनको लगता है उनकी बात सुनी नहीं जा रही।
शायद मुझे लगता है कि लोगों की परेशानी यही है, संगठन से बढ़िया काम कोई सा नहीं हो सकता। और जो आप कहते हैं ना कई बार असंतोष होता है, सत्ता आती जाती रहती है, लेकिन संगठन का काम और अगर कार्यकर्ता गढ़ने का काम मिल रहा है, कार्यकर्ता के साथ काम करने का मौका मिल रहा है, तो उससे अच्छा काम कोई हो नहीं सकता, कोई नहीं हो सकता। और ये ने, मैंने अपनी चॉइस से, अपनी पसंद से ये तय किया था। और मैं तो भारतीय जनता पार्टी का शुक्रगुजार हूँ कि मेरे जैसे छोटे से कार्यकर्ता को 2003 में जब मौका दिया था। जावली जो है वो प्रतापगढ़ का किला है और जावली का जंगल है, जावली का जंगल है जहां शिवाजी ने अफजल खां को मारा था गोरिल्ला युद्ध में। और हमने उस जावली से कांग्रेस रूपी और दिग्विजय दिग्विजय सिंह रूपी रावण का अंत किया था उस जावली से। ये थी वो जावली की कहानी। और आज की जावली के लिए हमने उसके मायने बदल दिए हैं। अब विकास का जो है आगे बढ़ेंगे, विकास की जीत के लिए आगे बढ़ेंगे। तो रही बात कार्यकर्ता वाली बात, तो कार्यकर्ता को तो जो पार्टी जिम्मेदारी दे, मीडिया प्रभारी, प्रवक्ता, मुख्य प्रवक्ता, दो दो बार उपाध्यक्ष, आखिर एक कार्यकर्ता जिसका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं हो, उसको पार्टी पे इतना विश्वास है, पार्टी का उसके ऊपर इतना विश्वास है, यही मेरी ताकत है।
कहाँ से चुनाव लड़ने का विचार मन में है, या आप मानते हैं जैसा बीजेपी में एक बड़ा स्टीरियोटाइप और बड़ा तपा हुआ उत्तर आता है, ये तो पार्टी के ऊपर है, पार्टी जहां तय करेगी, जो जो जिम्मेदारी देगी उसको निभाएंगे। चुनाव लड़ने की इच्छा तो होगी क्योंकि आपके
मुझे दो अठा दो हज़ार अठारह का चुनाव लड़वाना है, भारतीय जनता पार्टी को फिर से मध्य प्रदेश में सरकार बनानी है। हम चौथी बार सरकार बनाने जाएंगे। जनता भी यही चाहती है, पार्टी भी यही चाहती है और मैं भी यही चाहता हूँ।
लेकिन चुनाव लड़वाने का काम चुनाव लड़ते हुए करना क्या कठिन होगा?
निश्चित बात है। और मैंने अपनी पसंद से संगठन को चुना था, मेरी अपनी पसंद से मैंने चुनावों को चुना था कि मुझे चुनाव का प्रबंधन का काम करना है। और यकीन मानिए शरद जी, बहुत मज़ा आता है इसमें। और जो जीत होती है जब, और उस दिन जीत के दिन हम जब जीत का जो नशा होता है उसको शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता है।
चलिए विजय जी, बातचीत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जिस विजन और जिस दृष्टि को लेकर आप आगे बढ़ते रहे हैं उसके लिए आपको बहुत शुभकामनाएं, आपके भावी राजनीतिक जीवन के लिए भी शुभकामनाएं। ये थे बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष विजेश लुनावत। खास मुलाकात में इतना ही, अगली बार एक और खास शख्सियत को लेकर आपसे मुलाकात करेंगे। अनुमति दीजिए।